गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो स्वागत है फिर से पाँच मिनट की पच्चीस खबर में। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, आज का तो हिंदी में आएगा, आज का जो लेक्चर है वो हिंदी में आएगा, लेकिन कल से बाइलैंग्वेज लेक्चर शुरू हो जाएगा, क्योंकि मुझे डिमांड आ गई है कि सर आप इंग्लिश में भी पढ़ाइए, तो मैं कल से इंग्लिश में भी लेक्चर अपडेट करने वाला हूँ। एक्चुअली उस पर काम चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो कल तक का मुझे टाइम दीजिए। कल से बाइलैंग्वेज क्विज आएंगे, एक तरफ हिंदी होगा, दूसरी तरफ इंग्लिश। तो दोस्तों चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये जो क्विज़ है वो तब तक नहीं रुकेगा जब तक horticulture lab assistant के एग्ज़ाम ना हो। अगर अभी हो जाते हैं जुलाई अगस्त सितंबर में तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ढीले हो जाता है किसी कारणवश तो ये क्विज़ तब भी चलता रहेगा दिसंबर तक, और दिसंबर से पहले एग्ज़ाम होंगे ही होंगे। ये मैं आपको आज अपडेट बता देता हूँ। तो ये थी खबरें, अब है क्वेश्चंस की खबर। तो आइए दोस्तों हमारे साथ मिलके क्वेश्चंस की खबर लेते हैं। पहले क्वेश्चंस की खबर लेते हैं। कोशिका का शक्ति गृह किसे कहा जाता है? सभी को पता होना चाहिए, माइटोकॉन्ड्रिया। जो क्वेश्चंस का लेवल है धीरे धीरे बढ़ेगा, ऐसा नहीं है कि आसान क्वेश्चन, लेकिन बीच बीच में कुछ क्वेश्चंस आसान भी होंगे। कभी-कभी हम इन्हीं क्वेश्चंस को गलत कर देते हैं, मेरे साथ तो दोस्तों ये हुआ है। तो I hope आप लोग ये गलती ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिकाओं के सभी कार्यों पर नियंत्रण होता है। कोशिकाओं के सभी कार्यों पर नियंत्रण होता है, किसके द्वारा होता है? केंद्रक के द्वारा। नेक्स्ट, चैनल को शेयर और लाइक जरूर करते रहे, सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि देखने वालों की संख्या ज़्यादा है और सब्सक्राइबर कम है। तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करते रहे और ये ना सोचे कि मैं बीच में आप सभी का साथ छोड़ दूंगा, ये साथ कभी नहीं छूटेगा दोस्तों। ये बॉन्डिंग बन चुकी है हमारे आपके बीच, तो कृपया सब्सक्राइब करें और न्यू रिसेंट अपडेट के लिए लाइक करें, शेयर करें। ल्यूकोप्लास्ट इसका आंसर है। एक प्राथमिक रूप से अंगक जिसमें स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं, तो क्या है उसका आंसर? ल्यूकोप्लास्ट। मैंने पहले ही बता दिया आपको आंसर। निम्नलिखित निम्न में से किन्हें पादप जगत के बहुरूपिया कहा जाता है? पादप जगत के बहुरूपिया दोस्तों, बहुरूपिया तो सबने सुना है, तो पादप जगत के बहुरूपिया माइकोप्लाज्मा को कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट, निम्न में से सबसे छोटा पुष्पीय पौधा कौन सा है? पुष्पीय पौधा सबसे छोटा सभी को ज्ञात हो जाना चाहिए आज के बाद, वुल्फिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की खबर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, लाइकेन निम्न में से एक क्या है? लाइकेन शीतावासीय।
चलिए अगले प्रश्न की खबर लेते हैं। जड़ों द्वारा अवशोषित जल किस प्रक्रिया द्वारा विशाल वृक्षों के सिर तक पहुंचता है? तो किस प्रक्रिया द्वारा? वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया द्वारा। ये हमेशा ध्यान रखना दोस्तों। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जीवाणु में कौन सा प्रकाश संश्लेषणी वर्णक पाए जाते हैं? जीवाणु में कौन से प्रकाश संश्लेषणी वर्णक पाए जाते हैं? जीवाणु में ध्यान रखना दोस्तों, जीवाणु में कौन से पाए जाते हैं? क्रोमेटोफोर। नेक्स्ट नौवें क्वेश्चन की खबर, क्वाटोसोम किसकी इकाई है? आप सभी को बता दूं प्रकाश संश्लेषण की। नेक्स्ट क्वेश्चन की खबर, जावा में 1891 में प्राप्त फॉसिल जावा मैन का वैज्ञानिक नाम लिखिए। ऑप्शन ये रहे, तो वो जो मिला वो था होमो इरेक्टस। ठीक है जी। नेक्स्ट, डार्विन ने अनुकूली विकिरण प्रदर्शित करने वाले फिंच कहाँ देखे? डार्विन जी ने कहाँ देखे थे? उन्होंने देखे थे गैलापागोस द्वीप में। ठीक है जी, गैलापागोस द्वीप में। आगे बढ़ेंगे। किस समाज विज्ञानी अर्थशास्त्री के जनसंख्या पर लिखे लेखों ने डार्विन को प्रभावित किया था? कौन से थे जनसंख्या पर लिखे लेख वो जिनको डार्विन जी ने प्रभाव, डार्विन ने, डार्विन जी को जिन्होंने प्रभावित किया था? तो उनका नाम था Thomas Malthus. Thomas Malthus. Next, antibiotics अधिकांशतः प्राप्त होते हैं। एंटीबायोटिक किससे प्राप्त होते हैं दोस्तों? तो आपका आंसर है बैक्टीरिया। नेक्स्ट, भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है। भोजन की विषाक्तता किससे उत्पन्न होती है दोस्तों? इसका आंसर है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम द्वारा। ठीक है। नेक्स्ट, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? बेलिस एवं स्टार्लिंग ने। नेक्स्ट, समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, इस चीज पे कुछ लोग गलत लगा देते हैं। स्तनधारी नहीं है, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? मत्स्य का, ध्यान रखने का। समस्थानिक होते हैं किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका क्या होता है दोस्तों? समस्थानिक का परमाणु भार भिन्न परंतु परमाणु क्रमांक समान। ये मैंने जो क्वेश्चंस डिटेल में आते हैं उसमें भी इसके बारे में बताया है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। I hope आप उसको भी देख रहे होंगे, उस पर भी कुछ अपडेट करना है तो उसके लिए कमेंट कीजिए दोस्तों। नया नया चैनल है, आपका चैनल है दोस्तों। गाइगर काउंटर, इसका आंसर है रेडियो एक्टिविटी किसमें मापी जाती है? गाइगर काउंटर में। नेक्स्ट, कौन से शैवाल व्यावसायिक रूप से उपयोगी कैरागीनान के स्रोत है जिसका उपयोग खाद्य उद्योग में प्रयोग किया जाता है? कैरागीनान के कौन से है दोस्तों? फियोफाइसी। ध्यान रखना इस बात का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्रायोफाइटा के किस सदस्य में सबसे सरल स्पोरोफाइट मिलता है? किसमें मिलता है दोस्तों? रिक्सिया में। नेक्स्ट, इनमें से कौन से समबीजाणु टेरिडोफाइटा के उदाहरण है? दोस्तों लाइकोपोडियम और ड्रायोटेरिस, दोनों ड्रायोप्टेरिस और लाइकोपोडियम इसका आंसर है। नेक्स्ट, अगर आपको डिटेल में क्वेश्चंस चाहिए, मींस that आपको क्वेश्चंस के जो आंसर है डिटेल में चाहिए, तो आप दूसरे वीडियो में जाए और उसमें आंसर देखें। ये अपलोड होंगी धीरे धीरे सभी से रिलेटिव। डीएनए का संश्लेषण किस अवस्था में होता है, ये भी वहाँ पे मैंने करा रखा है जेनेटिक्स में दोस्तों, तो ये भी आप देख सकते हैं। वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है। वर्मी कल्चर में कौन सा वर्म होता है दोस्तों? अर्थवर्म। नेक्स्ट, परमाणुओं में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रण होता है। आ चुके हैं केमिस्ट्री से कुछ क्वेश्चंस, तो किसके उसके बाद आफबाउ सिद्धांत, मैंने इसके बारे में आपको बताया है दोस्तों। आफबाउ क्या है? जर्मन शब्द है, किसी वैज्ञानिक का नाम नहीं है। रासायनिक तत्वों के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है, ये भी मैंने आपको पता रखा है। किससे है? अभिविन्यास से। डिटेल में अगर आपको क्लास चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं eight four double seven double nine eight four zero nine पर। और एक और बात दोस्तों, टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम का मेरा एक पेज है, आपको मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप प्लीज़ ज्वाइन करिए क्लास को। आगे इसी तरह टेलीग्राम में भी क्विज आने वाले हैं। बाकी अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। आज की खबर हो चुकी है दोस्तों कंप्लीट। Krishna classes सक्सेस मेहनत मांगती है, ये मेरा मानना है। चलिए दोस्तों, धन्यवाद।